हेलो, कैसे हो आप लोग, विलकम बैक टू माई चैनल आज मूली की प्राठे बनाएंगे, बहुत ही टेश्टी लगता है मूली का प्राठा दो मूली लिए हैं, से छील कर दो कर साफ कर लेंगे इसे ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे मीडियम साइट से इसे ग्रेट करेंगे बड़े वाले साइट से इसे नहीं करेंगे दोनों मूली को ग्रेट कर लेंगे दोनों मूली को ग्रेट कर लिये हैं नमक डालेंगे नमक डालका इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे 10 मिनट के लिए इसे ढख कर रखेंगे 10 मिनट के बाद इसे आप कॉटन की कपड़े में डालकर निचोड सकते हैं इसे हाथ से ही निचोड लेंगे हम आप चाहे तो कॉटन की कपड़े से निचोड लें इसे हम हाथों से ही इस तरीके से सारे मूली को निचोड़ लेंगे इसका इस्ट्रा पानी निकाल लेंगे मूली के पानी से ही आटा को गूतेंगे आप चाहे तो पहले ही गूत सकते हैं आटा को इसे हम मूली का निचोड़ने के बाद ही आटा गूतेंगे इसी पानी से गूत लेंगे सारे गिरेट किये हुए मूली को इसी तरीके से निचोड लेंगे सारे मूली को निचोड कर एक बोल में डालेंगे इसमें कुछ मसाले डालेंगे एक चोटा चमल धनिया को दरदरा कूट कर डालेंगे हरी मिर्च और अद्रक को भी इसे कूट कर ही डालेंगे दरदरा कूट कर इसे डाल लेंगे आप चाहे तो बारी बारी काट कर डाल ले हल्दी पॉडर डालेंगे कस्मेरी लाल मिच पॉडर धनिया पत्ती इसमें नमक नहीं डालेंगे इसे पहले ही नमक डालेंगे, इसे मिक्स कर लेंगे, सेव भूजिय डालेंगे, थोड़ा सा इसमें डालेंगे, बेशन का सेव भूजे डालेंगे, इसे डालका इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे आटा गूत कर तयार कर लेंगे आटे में आजवाइन डालेंगे आधी छोटी चम्मच इसे मूली के पानी से इसे गूत लेंगे एक कप मूली का पानी निकला है इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा गुद कर तयार कर लेंगे ज्यादा हार्डो नहीं बनाएंगे इसका सौफ्ट ही लगाएंगे आटे को इस्ट्रा पानी थोड़ा सा डालेंगे इसमें पानी डालकर आटे को गूत कर तयार कर लेंगे इसे 10 मिनट के लिए ढग कर रखेंगे 10 मिनट हो गया एक चोटी सी लोई लेंगे लोई में सुखी आटे को लगा कर इसके एक कटोरी बनाएंगे अस्टरफिंग डालेंगे आप अपने पसंद से अस्टरफिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं अस्टरफिंग डालकर इसे चारो तरब से अस्टरा आटा को इकटा करके इसे इस तरीके से लोग कर लेंगे सुखा आटा लगा कर पहले हाथ से फैला लेंगे हाथ से फहलाएंगे तो फटेगा नहीए से बेलने पे इसके उपा से थोड़ा सा और सूख आर्टा लगाकर पुराठे को बेल लेंगे आप मूली को ग्रेट करके इसी में आठा गूत कर भी बना सकते हैं पुराठे को प्राटा बेल कर तयार कर लिए हैं, इसे सेक लेंगे 2-3 प्राठा पहले ही सेक लिए हैं प्राठे को डाल के सप्लट लेंगे 2 मिनट के बाद दोनों साइड से इसे क्रिस्पी होने तक सेकेंगे आप इसे देल, घी या बटर में सेक सकते हैं प्राठे को अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, सेयर, सब्सक्राइब करें, कॉमेंट करें दोनों साइड से प्राठा क्रिस्पी होने तक सेखेंगे आप इसे बटर से भी सेख सकते हैं, बहुत ही क्रिस्पी बनता है प्राठा दोनों साइट से प्राठा क्रिस्पी हो गया है प्राठा बन कर तयार हो गया है आप ही इस रेसिपी को ट्राइ करें थेंक यू बाई